Hello Everyone, कैसे हैं आप सब लोग? सब लोग अच्छे होंगे, घर में ही रह रहे होंगे और घर में सुरक्षित होंगे। तो Friends, आज की video का टॉपिक है कि घर में ही रहकर आपको अपने बच्चे के लिए कौन सी ऐसी मेडिसिन है जो ज़रूर रखनी चाहिए, ऐसी दवाइयाँ जो आपके घर में और आपके बच्चों के लिए ज़रूर होनी चाहिए, जिससे कि अगर बच्चे को ऐसी को, कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम हो जाती है तो आप उसको तुरंत दवा दे सकें और बच्चे को किसी भी तरीके की परेशानी ना हो, बार बार डॉक्टर के पास आपको ना भागना पड़े। आज का video एक रिक्वेस्टेड टॉपिक है। मुझे मेरी सब्सक्राइबर ने comment किया था कि मैम इस टॉपिक पर video बनाइए, तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पर मैंने ये video बनाया है। तो इससे काफ़ी मदर को हेल्प मिल जाएगी कि उनको अपने बच्चे के लिए कौन कौन सी दवाइयाँ हैं जो अपने घर में ज़रूर रखनी चाहिए। तो Friends, video आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है video को पूरा जरूर देखें। channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से channel को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरीके के बहुत से video आपको इस channel पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए Friends, आज का video स्टार्ट करते हैं। जैसे कि Friends, अगर घर में बच्चे को थोड़ा सा फीवर है, लूज मोशन हो रहे हैं, बच्चे को पेट में दर्द हो रहा है, बच्चा बेवजह ही रो रहा है, वो पता नहीं चलता है आपको, लेकिन बच्चे को खांसी हो रही है, जुकाम हो गया है, इन चीज़ों की मेडिसिन घर में होनी ही चाहिए। बच्चे को आप वो दवाई दें और बच्चे को राहत मिल सके। सबसे पहली चीज़ Friends होती है पैरासीटामोल सिरप। आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके कोई भी पैरासीटामोल सिरप आप ले सकते हो, लेकिन आपको जो मेडिसिन लेनी है वो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लेनी है, क्योंकि हर बच्चे की बॉडी अलग अलग होती है। अब बॉडी के बारे में तो डॉक्टर ही जान सकते हैं ना कि किस बच्चे को कौन सी मेडिसिन सूट करेगी, कौन सा साल्ट सूट करेगा, ठीक है। तो इसमें जो भी मेडिसिन मैं आपको बता रही हूँ अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही आप ले, खुद लेने ना पहुंच जाएं कि आप खुद से लेने पहुंच गए। मैं मेडिसिन का नाम नहीं बताऊंगी, मैं सिर्फ बताऊंगी कि आपको कौन कौन सी मेडिसिन घर में रखनी चाहिए। तो Friends, सबसे पहले तो पैरासीटामोल। पैरासीटामोल क्या काम करती है, बच्चे के फीवर में काम आती है। अगर बच्चे को हल्का फुल्का फीवर आपको फील हो रहा है, रात हो है या दिन है, तो आप बच्चे को आराम से दवाई दे सकते हैं। जैसे पहले बच्चा आपका बीमार हुआ है, डॉक्टर ने आपको मेडिसिन दी है, तो फीवर की अगर दी है तो आप वही सेम मेडिसिन लाकर अपने घर में स्टॉक कर सकते हैं। एक सिरप हमेशा पैरासीटामोल का आपके घर में होना ही चाहिए। आप देख लें अगर खत्म हो रहा है तो आप तुरंत दूसरा लाकर रखें, लेकिन ये दवाई आपके घर में हमेशा होनी चाहिए, कभी खत्म नहीं होना चाहिए। अगर आप एक छोटे बच्चे की माँ है तो। छोटे बच्चे क्या, बड़े बच्चे की भी माँ है, पाँच से छह साल सात साल तक की भी माँ है आप, तो भी आपके घर में ये मेडिसिन जरूर होनी चाहिए। दूसरा है Friends, लूज मोशन का सिरप। लूज मोशन सिरप आपके घर में होना ही चाहिए। इसे ओफ्लॉक्सासिन होता है उसमें, वो वाला सिरप आपके घर में होना ही चाहिए। जैसे बच्चे को अगर पहले प्रॉब्लम हुई हो और डॉक्टर ने आपको कोई सिरप दिया हो तो आप वो घर में अपने हमेशा रखिए।
स्टॉक में रखिए, अगर ख़त्म हो जाता है तो पहले ही लाकर रख लीजिए, जिससे कि बच्चे को अगर कभी प्रॉब्लम होती है लूज मोशन की तो आप तुरंत बच्चे को मेडिसिन दे सकें। तीसरी सिरप है फ्रेंड्स कफ सिरप। जैसे बच्चे को खांसी हो जाता है, जुकाम हो जाता है, तो उस टाइम पे आप बच्चे को सिरप दे सकें जिससे बच्चे को टाइम पर ही राहत मिल पाए। तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके कोई भी अच्छा सा कफ सिरप ले सकते हैं और उसको अपने घर में हमेशा रखें। ये प्रॉब्लम बच्चे को होती ही रहती है टाइम टू टाइम। इसके बाद है दर्द वाला। दर्द का सिरप आपको अपने घर में हमेशा रखना चाहिए। अगर आपका छोटा बच्चा है, बेवजह रो रहा है, पता ही नहीं चल रहा क्यों रो रहा है, तो आप उसको दर्द की मेडिसिन दे सकते हैं जितना आपको डॉक्टर बताए। तो दर्द के सिरप से क्या होता है कि हर दर्द में बच्चे के काम आता है। बच्चा बेवजह रोता है तो आप थोड़ा सा बच्चे को दे सकते हैं, तो बच्चे के कहीं पे भी दर्द है बॉडी में, पेट में, तो बच्चे को उससे आराम मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, ये ऐसी चार मोस्ट दवाइयाँ हैं जो आपके घर में होनी ही चाहिए। कभी इन दवाइयों में कमी नहीं आनी चाहिए, ख़त्म नहीं होनी चाहिए। आपके घर में ये चार दवाइयाँ हमेशा ही रहनी चाहिए। अगर आपके डॉक्टर ने पहले ये दवाइयाँ आपको नहीं दी हैं आपके बच्चे के लिए, तो आप क्या करें, आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, डॉक्टर के पास जाएं और ये सारे सिरप आप अपने घर में लेकर रख लें। एक बार सिर्फ आपको जानने की ज़रूरत है और बस क्वांटिटी जानने की ज़रूरत होती है कि कितनी मात्रा में आपको देना है, ये भी अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें। तो I hope friends ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो घंटी है उसको भी जरूर दबाएं। तो चलिए bye bye, take care, thank you so much.